नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, वज़न कम होना, ओबेसिटी तो मैं मानती हूँ कि आजकल बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ी समस्या बन गई, लेकिन आजकल दोस्तों वज़न कम होना भी आजकल बहुत आम हो गया है और आजकल जो यंगस्टर्स हैं उनमें वज़न कम होने की टेंडेंसी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। अगर चार पांच लोग हैं उनमें से एक आपको ज़रूर दिखेगा कि किसी का वज़न अपनी जो अनुपात जो होना चाहिए, जो शरीर का वज़न होना चाहिए उससे कम है, जिससे उनके अंदर बहुत बार ऐसा है कि कॉन्फिडेंस की कमी होने लग जाती है, वो इन्फीरियरिटी फील करने लगते हैं और थोड़ा सा धीरे-धीरे ये चीज़ें बहुत प्रोलॉन्ग होती जाती हैं तो वो डिप्रेशन के शिकार भी होने लग जाते हैं कि उनका वज़न अन्य लोगों के जैसा क्यों नहीं है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी एक होम्योपैथिक का सिरप जो बहुत ही अच्छा काम करता है वज़न के लिए। दोस्तों वज़न के पीछे कुछ कारण होते हैं जो मैं अभी वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी कि किन कारणों से ये चीज़ हो सकती है और, अ, क्या बहुत मेन रोल प्ले करता है वज़न ना बढ़ने के लिए। ये सारी चीज़ें हम लोग बात करेंगे आज इस वीडियो में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसे आप अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वज़न के ना बढ़ने का जो मुख्य कारण होते हैं वो वैसे तो बहुत सारे कारण हैं, मैं आपसे चार पांच जो डिस्कस करूंगी जो बहुत ज़्यादा मेन रोल प्ले करते हैं। उसमें प्रमुख कारण एक ये होता है कि आपके शरीर में कैलोरीज का कम होना, मतलब आपके शरीर को जितना कैलोरी चाहिए आपके वज़न को इम्प्रूव करने में या बढ़ाने में उतना आप नहीं ले रहे हैं। तो उसके लिए आप बहुत सारे ऐप्स हैं, उनसे आप कैलोरी कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि आपको जितना चाहिए कैलोरी क्या आप उतनी ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। दूसरा प्रमुख कारण होता है दोस्तों, आप खाना तो अच्छा खाते हैं लेकिन शरीर में लग नहीं रहा है, जिसको लोग बोलते हैं खाता है पर लगता नहीं है। उसका कारण क्या होता है, शरीर में जो आपका मेटाबॉलिज्म है जब वो गड़बड़ रहता है तो आप जो भोजन ले रहे हैं वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब नहीं होता, अवशोषित नहीं होता आपके शरीर में, और जिसकी वजह से आपको जो, अ, डिज़ायरेबल वेट है वो नहीं मिल पाता है। तीसरा जो बहुत ही मेन रोल प्ले करता है वो है जेनेटिकल। अगर आपके माँ-बाप बहुत ज़्यादा लीन रहे हैं या जिस एज ग्रुप में आप हैं उस समय में भी वो उस तरह के रहे हैं, भले वो आफ्टर मैरिज थोड़े से, अ, ओबेज हो गए या थोड़ा सा वेट बढ़ गया उनका, लेकिन शुरुआत में वो बहुत लीन रहे हैं तो आप भी थोड़े से लीन होने की प्रवृत्ति में हो सकते हैं। और चौथा दोस्तों, अगर कोई इंटरनल ऐसी डिजीज़ चल रही है जिसके वजह से आपका वज़न नहीं बढ़ रहा है तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि कोई क्रॉनिक डिजीज़ से आप सफ़रर रहे हों या सफ़रर हों, उसके वजह से भी वज़न नहीं बढ़ता है। इसके अलावा बहुत सारे कारण हैं दोस्तों, लेकिन ये चार एक बहुत मुख्य रोल प्ले करता है किसी के वज़न ना बढ़ने देने में। तो दोस्तों अगर, अ, ये चारों ही चीज़ें आपको रह रही हैं तो जो सिरप मैं आपको बता रही हूँ वो इन सभी पे काम करेगा। अगर थोड़ा सा जेनेटिकली आप, अ, प्रोन हैं तो भी वो आपको बढ़ाने में मदद करेगा, आपकी कैलोरीज को अच्छा रखेगा, आपके एब्जॉर्प्शन को अच्छा रखेगा, शरीर में जो आप खा रहे हैं वो अच्छे से लगेगा, वो आपका शरीर अच्छे से एब्जॉर्ब करेगा और आपको, अ, एक जो डिज़ायरेबल वेट है वो आपको प्रदान करेगा। दोस्तों, होम्योपैथिक में बहुत सारे सिरप्स आते हैं। अल्फ़ा जो सिरप होता है जिसमें basically alpha mother tincture use होता है, आप उनमें से कोई भी ले सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ, आप बैक्सन का जो मैंने देखा है अल्फ़ा सिरप है वो अच्छा इसलिए है, पर्सनली मैं क्योंकि मैंने जो पेशेंट्स को दिया उनमें जिनसेंग पड़ी हुई है, तो जिनसेंग और जो उसके साथ और अन्य मेडिसिन हैं उसमें हाइड्रेस्टिस भी है, चाइना भी है, अल्फ़ा भी है और सारी बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हैं जो आपके शरीर के सिर्फ फिज़िकल वीकनेस को नहीं इम्प्रूव करेगा, मेंटल वीकनेस को भी इम्प्रूव करेगा। आप अगर बहुत ज़्यादा मानसिक रूप से ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करते हैं, नींद अगर आपकी थोड़ी डिस्टर्ब रहती है, पेट गड़बड़ रहता है, साथ ही एब्जॉर्प्शन आपके अगर खाने का अच्छा नहीं है, एनीमिक हैं अगर आप, तो इन सारी ही परिस्थिति में ये अल्फ़ा सिरप बहुत अच्छा काम करता है और आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मैं ये पर्सनल एक्सपीरियंस से दोस्तों आपको बता रही हूँ, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है कि मैं बैक्सन प्रमोट कर रही हूँ, बट ये चीज़ है कि इसका सिरप जो है मैंने अपने जब पेशेंट्स को दिया है और उनको जब बेनिफिट मिला तो मैंने सोचा why I should not share with my viewers. तो आ, इसलिए मैं ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करने चाह रही थी क्योंकि इसमें जिनसेंग की जो क्वालिटी है, जिनसेंग हमारे शरीर में ब्रेन के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है, आपके ब्रेन को रिलैक्स रखने में, मेंटल एग्जॉशन को कम करने में, इन सब में बहुत अच्छा काम करता है। तो आप ये सिरप ले सकते हैं। इवन बच्चों के साथ आप एडल्ट भी अगर उनको लग रहा है कि उनका वेट एकदम अप्रोप्रिएट नहीं है तो वो लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है। अब बात करते हैं इसको लेना कैसे है। आपको सिंपल क्या करना है, एक चम्मच सिरप जो है लगभग जो टीस्पून होता है उससे थोड़ा बड़ा जो मान लें या फाइव एम एल मान लें, फाइव एम एल आपको दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम पीना है और अप्रॉक्स आपको लाइक खाना खाने के लगभग तीस मिनट के बाद लेना है इसको, ताकि जो आप फूड ले रहे हैं वो अच्छे से शरीर में एब्जॉर्ब हो और आपका भोजन आपको जितनी रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ कैलोरी है वो प्रदान कर सके। तो आप इसको आधे घंटे बाद लें, दिन में तीन बार लें और आराम से इसको जो है बहुत लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। इसके कोई side effect नहीं है, हर एज ग्रुप का, हर like male female old age के ओल्ड एज के लोग, बच्चे सभी लोग ले सकते हैं। इसके साथ कोई एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो आप सभी के साथ बिना किसी टेंशन के इसको दे सकते हैं। आप इस दवा को किसी भी होम्योपैथिक शॉप से जाके ख़रीद लें या फिर आप ऑनलाइन पे चेक कर लें। इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो मात्र सौ रुपये की इसकी बॉटल आती है, एक सौ पंद्रह एम एल की। आप बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस पे है ये। आपको अगर ऐसी दिक्कत रह रही तो आप इसको ला के यूज़ कर सकते हैं और ये आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो दोस्तों है, ये हर्बल बेस्ड हैं, इनमें ऐसी कोई मेडिसिन नहीं है, इसमें कोई जैसे स्टेरॉयडल कंटेंट नहीं पड़े हैं जो आपके शरीर को नुकसान दे कर सकते हैं या नुकसान पहुंचा सकते हैं। क्योंकि बहुत बार ऐसे होते हैं, ऐसी चीज़ों का प्रयोग बच्चे करने लग जाते हैं उनको वेट कम होने की वजह से कि उन जिसमें स्टेरॉइड्स होते हैं, और उसके बाद शुरुआत में तो आपको बहुत तेज़ी से वज़न बढ़ाएगा और वो बहुत खुश होंगे कि उनके वज़न दस पंद्रह किलो बढ़ गया है, एक दो महीने के अंदर ही, और बाद में जैसे वो उसको छोड़ते हैं उनका शरीर बहुत ज़्यादा वीक होना शुरू हो जाता है, उनके वाइटल ऑर्गन्स इफेक्ट होने शुरू हो जाते हैं। तो ये आप बिल्कुल ना करें, भूल के भी कुछ ऐसी दवाओं का सेवन ना करें जो आपको बहुत तेज़ी से वज़न को बढ़ा रहा हो या उनमें जो कंटेंट है वो स्टेरॉयड बेस्ड हो, वो आपकी लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन तक क्रॉस कर सकता है, क्योंकि वो आपके सीधे वाइटल ऑर्गन्स को हिट करता है, वो आपकी किडनी को, वो आपके लीवर को, इन मेजर ऑर्गन को अफेक्ट करता है कि जिसको आप कभी रिस्टोर नहीं कर सकते। तो दोस्तों आशा करती हूँ ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और बहुत यूज़फुल वीडियो है अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.